नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज के वीडियो में आप लोगों के सामने है Maruti Suzuki celerio का base model, यानी कि LXI variant. Base model हम लोग क्यों लेते हैं? कई बार जब हमारे पास पैसे ज़्यादा नहीं होते हैं, हमारा बजट नहीं होता है और हमें गाड़ी पसंद आती है तो हम उसका बेस वेरिएंट ले लेते हैं और उसके बाद आफ्टर मार्केट या शोरूम से उसमें कुछ Accessories हम ऐड ऑन करा लेते हैं ताकि हमें उससे ऊपर वाले मॉडल्स की फील उस गाड़ी में आए। तो कई बार ये बड़ा ही समझदारी भरा फैसला होता है, क्योंकि एक्स शोरूम जो प्राइसिंग होती है उसके ऊपर आरटीओ वगैरह लगता है, आपका इंश्योरेंस लगता है। लेकिन अगर आप base model लेके उसमें Accessories लगा लेते हैं तो उसके ऊपर आपको आरटीओ और इंश्योरेंस का खर्चा आपका बच जाता है। तो काफ़ी बार ये काफ़ी अच्छा फैसला साबित हो जाता है। आज के वीडियो में इस गाड़ी के फीचर्स के बारे में बात करें तो इस गाड़ी में फोग लैंप्स नहीं दिए गए हैं, हेलोजन हेडलैम्प्स दिए गए हैं, उन्हीं के बिल्कुल पास में टर्न इंडिकेटर्स दिए गए। काफ़ी अच्छी लुक है इस गाड़ी के फ्रंट से, क्रोम ग्रिल का यूज़ किया गया, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लुक। ब्लैक कलर की ग्रिल भी इस गाड़ी में दी गई है जो कि काफ़ी अच्छी लुक इस गाड़ी में ऐड ऑन कर देती है। पिछले कुछ दिनों में celerio की बिक्री काफ़ी बढ़ी है क्योंकि ये गाड़ी अच्छे प्राइस रेंज में है, जो कि लगभग पाँच लाख रुपए ऑन रोड में आपको मिल जाती है। टर्न इंडिकेटर्स फेंडर पे दिए गए हैं, तेरह इंच के स्टील रिम के साथ इस गाड़ी में टायर्स मिलते हैं, व्हील कवर्स इसमें एड ऑन कराए गए हैं, उसके प्राइसेस आप लोगों के सामने। और वैगनार की तरह ये गाड़ी ऊंची भी नहीं है और इसके चलने में कोई इश्यू आप लोगों के सामने नहीं आता है। अच्छी गाड़ी है, रोड पे चिपक के चलती है, जम के चलती है। अच्छी खासी एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है। ये base model है तो इसमें आपको ब्लैक कलर के ओ आर वी एम्स मिलते हैं जो कि एक्सटर्नली एडजस्टेबल हैं, इंटरनली आप इनको एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। पावर एंटीना दिया गया है। इस गाड़ी की विंडशील्ड काफ़ी स्लोप में है तो हवा एकदम से इससे टकरा के पीछे निकल जाती है और गाड़ी की स्पीड पे और एवरेज पे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ज़्यादा फ्रैक्शन नहीं होता है इस गाड़ी में। क्रोम फिनिश में डोर हैंडल्स इस गाड़ी में ऐड ऑन कराए गए हैं, क्रोम प्लेट्स डोर हैंडल्स पे ऐड ऑन करी गई है, उसके प्राइसेस आप लोगों के सामने हैं। बात करें टेल लैंप की तो हेलोजन टेल लैंप इस गाड़ी में दिया गया है। ब्रेक लाइट और पार्किंग लाइट रेड कलर में, टर्न इंडिकेटर और ब्रेक लाइट बिल्कुल क्लियर दी गई है। काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन रेड और क्लियर कलर का इसमें काफ़ी अच्छी लुक देती है टेल लैंप्स इस गाड़ी को। सुजुकी का लोगो, celerio की बैजिंग, काफ़ी अच्छी back look, high mount stop lamp इस गाड़ी में दिया गया है, रियर स्पॉइलर भी दिया गया है। ये आप देख सकते हैं पीछे से इस गाड़ी की लुक, काफ़ी अच्छी लुक है गाड़ी की। रियर पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं। बैक से काफ़ी अच्छी लुक है गाड़ी की। नंबर प्लेट के लिए जो स्पेस बनाया गया है वो हल्का सा कर्व जो बम्पर पे दिया गया है और जो बूट की किनारे को बाहर की तरफ मोड़ के उसका डिज़ाइन बनाया गया है, वो सब मिलकर बैक को काफ़ी अच्छी लुक दे देते हैं इस गाड़ी में। दो सौ पैंतीस लीटर का बूट स्पेस इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। हैचबैक के हिसाब से दो सौ पैंतीस लीटर का बूट स्पेस काफ़ी अच्छा माना जा सकता है। ये है स्पेयर व्हील, आप देख सकते हैं आपके सभी पाने वगैरह यहाँ पे बड़े आराम से बड़े ऑर्गेनाइज तरीके में रखे गए हैं व्हील के ऊपर।
और ये आप इसको ढक सकते हैं और इसको काफ़ी अच्छी तरह से अपने सामान के लिए यूज़ कर सकते हैं। बात करें interior की तो बिल्कुल नॉर्मल चाबी आपको मिलती है, रिमोट कंट्रोल, सेंट्रल लॉकिंग वगैरह इस गाड़ी में आपको नहीं मिलती है, आप इसमें एड ऑन करा सकते हैं। ये है फ्रंट ड्राइवर साइड का दरवाज़ा, जिसकी कि बिल्कुल नॉर्मल लुक है, बिल्कुल सादी लुक आप देख सकते हैं। ब्लैक कलर में डोर हैंडल्स, नॉर्मल विंडो के हैंडल, स्पीकर की जगह यहाँ पे दी गई है। अगर आप इसमें स्टीरियो एड ऑन कराते हैं तो स्पीकर्स लगवा सकते हैं। ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन नहीं है। इस गाड़ी में सीट कवर्स एड ऑन किए गए हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको इस गाड़ी में नहीं मिलते हैं। ये है interior लुक इस गाड़ी की, आप देख सकते हैं। टू टोन interior इस गाड़ी में आपको मिलेगा, ब्लैक और बीज का काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन। डैशबोर्ड की लुक की बात करें तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारी लुक है। चाहे base model हो या हो टॉप मॉडल, डैशबोर्ड की लुक और interior आपको सेम मिलता है। स्टीरियो वगैरह का फ़र्क होता है, जो कि आप इसमें आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। ओपनेबल और क्लोजेबल एसी वेंट्स दिए गए हैं साइडों में, जो कि काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। आपको हवा वगैरह रोकनी है एक साइड या दूसरी साइड में तो आप रोक सकते हैं। छोटा मोटा सामान रखने के लिए यहाँ जगह दी गई है, लाइट के कंट्रोल्स दिए गए हैं। पेट्रोल टंकी का लिड खोलने के लिए लीवर यहाँ दिया गया है, लेकिन यहाँ पे बूट खोलने का लीवर नहीं दिया गया, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ कि बूट आप बैक से ही खोल सकते हैं चाबी से, इंटरनली आप बूट को ओपन नहीं कर सकते हैं। ये है एमआईडी मीटर इस गाड़ी का, स्पीडोमीटर नॉर्मल देखने को मिलेगा और बाकी इन्फॉर्मेशन आपको डिजिटल देखने को मिल जाएंगी। काफ़ी अच्छी शेप में एसी वेंट्स दिए गए हैं सेंटर कंसोल पे, काफ़ी अच्छी लुक है सेंटर कंसोल की इस गाड़ी में। ये टू डिन का ऑडियो सिस्टम इस गाड़ी में एड ऑन कराया गया, जिसके प्राइस आप लोगों के सामने है। दो स्पीकर के साथ और यूएसबी, ऑक्स, ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के साथ ये सिस्टम इस गाड़ी में एड ऑन कराया गया है। आप भी शोरूम से या आफ्टर मार्केट अच्छा सा स्टीरियो इस गाड़ी में एड ऑन करा सकते हैं। एसी हीटर दोनों ही दिए गए हैं, जिसके की कंट्रोल सेंटर कंसोल पे दिए गए हैं। 12 वोल्ट का आउटपुट इसमें दिया गया, जिसमें कि आप चार्जर वगैरह, एसेसरी वगैरह अपना लगा सकते हैं। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में ये गाड़ी दी गई है और फ्रंट कप होल्डर्स दिया गया है। बैक में भी एक पानी की बोतल या एक कप आप रख सकते हैं। 5 लाख रुपए की रेंज में काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन मारुति ने इस गाड़ी में दिया हुआ है। स्विफ्ट में भी आपको पूरा interior ब्लैक मिलता है, जबकि इस गाड़ी में आपको ब्लैक और बीज मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी लुक इसको दे देता है गाड़ी को। ये ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट आप देख सकते हैं, इस गाड़ी में काफ़ी बड़ा ग्लो बॉक्स मिल जाता है। काफ़ी अच्छी डैशबोर्ड की लुक, कैबिन लाइट्स बिल्कुल सर के ऊपर दी गई है, साइड में अनफोल्डेबल हैंडल्स दिए गए हैं। और ये है आप लोगों के सामने एसेसरी लिस्ट जो कि इस गाड़ी में लगी हुई है। Seat covers, wheel covers, side moulding अभी गाड़ी में लगनी बाकी है जो कि लग जाएगी। मैट्स भी डिलीवरी के टाइम डल जाएंगे। Chrome handles, music system, front speaker, spacer, antenna, speaker wiring और टोटल मिला के पच्चीस हज़ार दो सौ।
तिहत्तर रुपये का एसेसरीज इस गाड़ी में लगी हुई है। कार के साथ साथ एसेसरी के प्राइस भी शोरूम टू शोरूम और सिटी टू सिटी डिफर कर सकते हैं। आप अच्छे से अपने प्राइसेस ज़रूर चेक कर लें। तो चलिए गाड़ी की लाइट्स जला के देख लेते हैं। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छी पीली रोशनी देती हैं, हेलोजन लाइट्स दी गई हैं, हेलोजन का ही इंडिकेटर दिया गया है, काफ़ी अच्छी हेडलाइट दी गई है और टर्न इंडिकेटर साइड में दिए गए हैं जो कि साइड पासिंग के टाइम काफ़ी अच्छे साबित होते हैं। बात करें रियर की तो वही ब्लैक कलर का ग्रिपर, बोतल होल्डर्स आपको दिए गए हैं पीछे वाले दरवाजे पे, फ्रंट में नहीं है लेकिन बैक में बोतल होल्डर्स दिए गए हैं। स्पीकर लगाने की जगह ब्लैक कलर के डोर हैंडल्स, नॉर्मल विंडो का हैंडल दिया गया है। बैक की सीट की बात करें तो बैक में आप देख सकते हैं ब्लैक कलर के लेदर कवर्स इस गाड़ी में एड ऑन किए गए हैं, जिसके प्राइसेस आप लोगों के सामने हैं। काफ़ी अच्छे सीट कवर हैं, बाकी आपकी चॉइस है, आप दूसरे भी सीट कवर्स लगा सकते हैं। बैठ के देख लेते हैं कि स्पेस आपको इस गाड़ी में कितना मिलता है, तो ठीक ठाक स्पेस आपको इस गाड़ी में मिल जाता है। बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा स्पेस है। बात करें गाड़ी के इंजन की तो ये गाड़ी नौ सौ अट्ठानवे सी सी, सड़सठ बी एच पी, नब्बे एन एम टॉर्क और इक्कीस किलोमीटर पर लीटर की एवरेज के साथ आती है। इस गाड़ी में three cylinder K ten B one litre petrol engine use किया गया है। A B S, single airbag, child safety lock, crash sensor, front impact beam, side impact beam, engine check warning, anti theft device जैसे सेफ्टी फीचर्स भी दिए गए हैं। बात करें इस गाड़ी के प्राइसिंग की तो ये गाड़ी चार लाख इकतालीस हज़ार रुपये एक शोरूम और लगभग चार लाख नब्बे हज़ार रुपये ऑन रोड आपको मिल जाती है, यानी कि पाँच लाख के नीचे नीचे। ये मैं गुड़गांव के प्राइस की बात कर रहा हूँ, सिटी टू सिटी ये प्राइसेस डिफर कर सकते हैं। कोई भी मारुति की गाड़ी गुड़गांव एनसीआर में खरीदने के लिए आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिटेल आपकी स्क्रीन पे है। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।